राधे अपने केबिन में ही था कि इतने में ही संजीत का फोन बज पड़ा जो कि वो राधे के केबिन में ही भूल गया था राधे ने एक नजर फोन की तरब देखा स्क्रीन पर फ्लैस हो रहे नम से राधे की आँके हैराने से बड़ी हो गई उसने एक पल सोचा फिर अगले ही पल उसने फोन रिसीब कर लिया अगले ही पल उसके कानों में सीशे के तूटने की आवाज आई उन आदमियों में से एक आदमी आगे आया और उसने गाड़ी अनलोग कर दी दूसरे आदमी ने तुरन पीछे का दरवाजा खोला और प्रिसा को खीचने लगा क्योंकि वो सबसे साइड में थी सुरूती प्रिसा को अपनी तरफ खीचते वे चिलाने लगी छोड़ो उसे छोड़ो पर सुरूती नाकामया भी रही उस आदमी ने प्रिसा को खीच कर बाहर कर दिया और सुरूती के साथ रूची को भी गाड़ी से बाहर निकाल लिया रादे ने जैसे ही सुरूती की आवाज सुनी वो घबरा गया वो तेजी से अपने केविन से बाहर निकल गया उसने किसी की तरफ ध्यान नहीं दिया और सीधे लिप्ट से नीचे चला गया संजीत रादे को ऐसे देख हैरान था और साथ ही रोहित भी इससे पहले संजीत कुछ रियक्ट करता लिप्ट का दरवाजा बंध हो चुका था संजीत ने एक नजर लिप्ट की तरब देखा और तेजी से सीडियों की तरब दोड़ा रोहित भी उसके पीछे ही चल दिया रादे जैसे ही पारकिंग एरिया में पहुचा उसने गाड़ी में बैठती अपना फोन निकाला और संजीत का फोन इस्पिकर में करके वही अपने सामने रख दिया और तुरंत उसने ड्राइवर को कॉल किया रूची के आखों में आसू आ गये वो जोर से रोने लगी सुरूती ने तुरंत रूची को अपने गले लगा लिया और उन लोगों से कहने लगी कौन हो तुम सब क्या चाहिए तुमें उन आदमियों ने कुछ भी नहीं कहा बलकि सुरूती और रूची को अलब करने लगे प्रिसा को एक आदमी ने पकड रखा था प्रिसा उससे चूटने की नाकाम सी कोशिसे कर रही थी तभी उसी समय ड्राइवर के पोकेट में रखा फोन बच पड़ा ड्राइवर इस हालत में नहीं तकी फोन उठा सके उन आदमें में से एक आदमी उस ड्राइवर की तरह और तुरंथी उसे जमीन पर पटक दिया राधे के फोन से बीप बीप की आवाज आने लगी राधे ने दुबारा नमबर डायल किया पर अब फोन बनता राधे ने तुरंथ चाची का नमबर डायल किया और उनसे सुरूती प्रिसा और रूची के बारे में पूछा चाची न को यू देखकर उसकी भी आखे नम हो चुकी थी तभी वहां एक और गाड़ी आकर रुकी उन आदमियों ने तीनों लड़कियों को उस गाड़ी में जबरजस्ती बिठा दिया और गाड़ी का दर्वाजा बंद कर दिया गाड़ी का दर्वाजा बंद होते ही वो गाड़ी व अस्तेवे कहा ये क्या बिगाड लेगा हमारा इसमें ना तो जान है और नहीं जान उसकी बात सुन सभी मुस्कुरा दिये और गाड़ी में बैठ गये पलभर में वो गाड़ी वहां से हवा हो गई ड्राइवर अब भी वहां बेसूत पड़ा हुआ था कुछी देर में एक ते सह आया वो तुरं ड्राइवर के पास गया ड्राइवर बेहोस था राधे ने तुरंद एम्बुलेंस को कॉल कर दिया तब तक वहां एक और गाड़ी आकर रुकी उसमें से संजीत और रोहित बाहर निकले संजीत की नजर जैसे ही सामने खड़ी गाड़ी और उसकी हालत पर पड़ी वो हैरान रह गया और गाड़ी की तरफ बढ़ गया गाड़ी के अंदर उसे प्रिसा का मुबाइल मिला संजीत ने तुरंद उसे उठा लिया और फोन चेक करने लगा उसने जैसे ही देखा कि प्रिसा ने उसे कॉल किया था वो अपना फोन ढूरने लगा पर वो उ उसने उन्हें ड्राइवर को होस्पिटल भेजने के लिए कह दिया और खुद गाड़ी लेकर निकल गया संजीत तो बस देखता ही रह गया कुछी देर में एम्बुलेंस आ गई संजीत और रोहित ने मिलकर उस ड्राइवर को एम्बुलेंस में लिटा दिया तभी ड्राइव अब भी अपनी गाड़ी खाली सडक पर दोड़ा रहा था, उसके दिमाग ने तो जैसे काम करना ही बंद कर दिया था, वो बस गाड़ी भगाते वे बाहर की तरफ ही देख रहा था, कि कहीं से उसे पता चल जाए कि आखे तीनों लड़किया है कहा, राधे के दिमाग में वो एक्सिडेंट, उसके साथ वो गिफ्ट बॉक सब याद आने लगा, तभी उसके फोन की घंटी बज पड़ी, राधे ने अपने फोन की तरफ देखा, फोन पर रोहित कॉलिंग फ्लैस हो रहा था, राधे ने तुरंद कॉल रिसीप किया, राधे के फोन रिसीप करते ही, र अगर राधे ने अपना हाथ जोर से गाड़ी के स्टेरिंग पर मार दिया,